नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Abhi Ki Duniya AKD चैनल में। आज 2 नवंबर 2021 को The Hindu Newspaper के सभी महत्वपूर्ण समाचारों को पढ़ना शुरू करते हैं। तो इन समाचारों की जो सबसे बड़ी news है उसका टाइटल है India will achieve net zero emissions by 2070 says PM. तो चलिए इसे पढ़ते हैं। भारत 2070 तक शुद्ध शून्य उत्सर्जन हासिल कर लेगा पीएम। भारत 2070 तक शुद्ध शून्य उत्सर्जन प्राप्त करेगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सोमवार को ग्लासगो में सीओपी 26 शिखर सम्मेलन में कहा। सोमवार तक भारत एकमात्र प्रमुख उत्सर्जक था जिसने शुद्ध शून्य प्राप्त करने के लिए एक समय रेखा के लिए प्रतिबद्ध नहीं किया था, या एक वर्ष जिसके द्वारा यह सुनिश्चित करेगा कि इसका शुद्ध कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जन शून्य होगा। 2030 तक भारत यह सुनिश्चित करेगा कि उसकी 50% ऊर्जा अक्षय स्रोतों से प्राप्त की जाएगी। भारत ने 2030 तक अपने कार्बन उत्सर्जन को 1 अरब टन कम करने के लिए भी प्रतिबद्धता जाहिर की है। भारत सकल घरेलू उत्पाद की प्रति इकाई उत्सर्जन तीव्रता को भी 45% से कम करेगा। प्रधानमंत्री ने कहा कि भारत 2030 तक 500 गीगावाट नवीकरणीय ऊर्जा उत्पन्न करने के लिए सिस्टम भी स्थापित करेगा, जो अपने मौजूदा लक्ष्य से 50 गीगावाट की वृद्धि है। उन्होंने कहा कि जलवायु न्याय की भावना में समृद्ध विकसित देशों को विकासशील देशों और सबसे कमजोर लोगों की सहायता के लिए जलवायु वित्त में कम से कम एक ट्रिलियन डॉलर प्रदान करना चाहिए। तो इसी के साथ ये news समाप्त हो जाती है। अगली news का टाइटल है discusses Afghanistan with Boris Johnson. तो चलिए इसे पढ़ते हैं। मोदी ने बोरिस जॉनसन से की अफगानिस्तान पर चर्चा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और उनके ब्रिटिश समकक्ष बोरिस जॉनसन ने सोमवार को ग्लासगो में सीओपी 26 शिखर सम्मेलन के मौके पर अफगानिस्तान में विकसित स्थिति पर चर्चा की। विदेश मंत्रालय एमईए ने एक बयान में कहा कि नेताओं ने जलवायु परिवर्तन, इंडो पैसिफिक रणनीति और कोविड वैश्विक आर्थिक सुधार के संदर्भ में द्विपक्षीय साझेदारी पर चर्चा की। विदेश मंत्रालय ने कहा कि दोनों प्रधानमंत्रियों ने रोड मैप 2030 प्राथमिकताओं के कार्यान्वयन की समीक्षा की, विशेष रूप से व्यापार और अर्थव्यवस्था, लोगों से लोगों संबंधों, स्वास्थ्य, रक्षा और सुरक्षा क्षेत्रों में। विदेश मंत्रालय ने कहा कि दोनों नेताओं ने उन्नत व्यापार साझेदारी के लिए व्यापार वार्ता में प्रगति की समीक्षा की और हरित हाइड्रोजन, नवीकरणीय ऊर्जा और स्वच्छ प्रौद्योगिकियों में द्विपक्षीय सहयोग पर भी चर्चा की, जिसमें अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन और आपदा प्रतिरोधी बुनियादी ढांचे के लिए गठबंधन शामिल हैं। यह बैठक ब्रिटेन के विदेश सचिव लिज ट्रस के भारत प्रशांत क्षेत्र में यूके भारत मुक्त व्यापार समझौते और सहयोग पर बातचीत के लिए भारत आने के कुछ दिनों बाद हुई है। तो इसी के साथ ये न्यूज़ समाप्त हो जाती है। अगली न्यूज़ का टाइटल है can not impose blanket ban on fire cracker says SC. तो चलिए इसे पढ़ते हैं। सभी पटाखों पर पूर्ण प्रतिबंध नहीं लगाया जा सकता एससी। सुप्रीम कोर्ट ने सोमवार को कहा कि पटाखों पर पूरी तरह से प्रतिबंध लगाना संभव नहीं है, लेकिन पटाखों में जहरीले रसायनों के इस्तेमाल को रोकने के उपाय किए जाने चाहिए। पिछले कुछ दिनों में यह दूसरी बार है जब अदालत ने पटाखों पर पूर्ण प्रतिबंध लगाने की असंभवता को स्वीकार किया है। अदालत ने 29 अक्टूबर को स्पष्ट किया था कि पटाखों के इस्तेमाल पर पूरी तरह से प्रतिबंध नहीं है। अदालत ने एक आदेश में कहा था कि केवल उन पटाखों पर प्रतिबंध लगाया जाता है जो स्वास्थ्य के लिए हानिकारक और नागरिकों के स्वास्थ्य को प्रभावित करने वाले पाए जाते हैं। सोमवार को जस्टिस ए एम खानविलकर और अजय रस्तोगी की विशेष बेंच ने मौखिक रूप से कहा कि पटाखों पर पूरी तरह से प्रतिबंध नहीं लगाया जा सकता है। तो इसी के साथ ये न्यूज़ समाप्त हो जाती है। अगली न्यूज़ का टाइटल है expo by Sahmat to mark 75 years of independence. तो चलिए इसे पढ़ते हैं। स्वतंत्रता के 75 वर्ष पूरे होने पर सहमत द्वारा एक्सपो। भारत की आज़ादी के 75 साल पूरे होने का जश्न मनाने के लिए Safdar Hashmi memorial trust S A H M T ने पिछले 30 वर्षों में अपने प्रकाशनों और कमीशन की गई कलाकृतियों की एक प्रदर्शनी का आयोजन किया है, जो स्वतंत्रता संग्राम में प्रमुख स्थलों की स्मृति में है। जवाहर भवन में इंडिया is not last शीर्षक वाली प्रदर्शनी में महात्मा गांधी की 125वीं जयंती और भगत सिंह की शहादत पचहत्तरवीं वर्षगांठ सहित अन्य कार्यों का संग्रह है। सहमत का कहना है कि प्रदर्शनी का उद्देश्य यह दिखाना है कि कैसे सभी व्यवसायों के नागरिक भारत की सांप्रदायिक सौहार्द और रचनात्मक स्वतंत्रता की विरासत को याद रखने और सुधारने की तलाश में हम वतन के रूप में खड़े हैं। तो इसी के साथ ये न्यूज़ समाप्त हो जाती है। अगली न्यूज़ का टाइटल है sign off on Paris rule book says BASIC. तो चलिए इसे पढ़ते हैं। पेरिस नियम पुस्तिका पर हस्ताक्षर करें, बेसिक ऐसा कहते हैं। छब्बीसवें संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन सीओपी के उद्घाटन के दिन पर्यावरण मंत्री भूपेंद्र यादव ने संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन में देशों के बेसिक समूह यानी कि ब्राजील, दक्षिणी अफ्रीका, भारत और चीन, यानी बी से हो गया ब्राजील, एस से साउथ अफ्रीका, आई से इंडिया और सी से चीन, B A S I C. BASIC की ओर से एक बयान दिया। ये प्रमुख विकासशील अर्थव्यवस्थाएँ महत्वपूर्ण प्रदूषक हैं, लेकिन कार्बन डाइऑक्साइड के लिए कम जिम्मेदारी वहन करती हैं, जिसे 1850 से वायुमंडल में पंप किया गया है और उनकी महत्वपूर्ण आबादी के कारण प्रति व्यक्ति उत्सर्जन भी कम है। इसलिए इन देशों ने कई वर्षों से विकसित देशों के दबाव को कम करने के लिए मजबूत उत्सर्जन कटौती मांग की है। श्री यादव ने कहा कि बेसिक की एक प्रमुख मांग यह थी कि पेरिस समझौते की नियम पुस्तिका को सीओपी 26 में समाप्त किया जाए, जबकि पेरिस समझौते ने अंतर्राष्ट्रीय कार्रवाई के लिए रूपरेखा तैयार की। नियम पुस्तिका इस समझौते को उचित तरीके से लागू करने के लिए उपकरण और प्रक्रियाओं को निर्धारित करके गति स्थापित करेगी। 2018 में पोलैंड में सीओपी 24 में पेरिस नियम पुस्तिका को विकसित और अंतिम रूप देने के लिए देश सहमत हुए थे। श्री यादव ने अपने लिखित बयान में कहा कि ऐसा करने में समानता और सामान्य लेकिन अलग अलग जिम्मेदारियों और संबंधित क्षमताओं सीबीडीआर आरसी के सिद्धांतों के कार्यान्वयन और पार्टियों की बहुत अलग राष्ट्रीय परिस्थितियों की मान्यता के लिए पूर्ण प्रभाव दिया जाना चाहिए। श्री यादव ने बेसिक मांगों को दोहराया कि उन्होंने भारत में यह भी बताया है कि सीओपी 26 का उद्देश्य जलवायु वित्त और अनुकूलन पर उच्च वैश्विक महत्वाकांक्षा के साथ साथ पार्टियों की अलग अलग ऐतिहासिक जिम्मेदारियों और विकासशील देशों द्वारा सामना की जाने वाली विकास संबंधी चुनौतियों को स्वीकार करना चाहिए। नवीनतम उपलब्ध विज्ञान यह स्पष्ट करता है कि सभी पक्षों को तुरंत अपने उचित हिस्से का योगदान करने की आवश्यकता है और इसे प्राप्त करने के लिए विकसित देशों को अपने उत्सर्जन को तेजी से कम करने और विकासशील देशों को अपने वित्तीय समर्थन को नाटकीय रूप से बढ़ाने की आवश्यकता होगी। तो इसी के साथ ये न्यूज़ समाप्त हो जाती है। अगली न्यूज़ का टाइटल है festive season fires up October GST revenue. तो चलिए इसे पढ़ते हैं। त्योहारी सीजन की आग, अक्टूबर जीएसटी राजस्व में वृद्धि। केंद्रीय मंत्रालय ने कहा है कि आर्थिक गतिविधियों की वसूली को दर्शाने के लिए और अभी भी जीएसटी अधिक होता अगर कारों और अन्य उत्पादों की बिक्री के साथ साथ अर्धचालकों की आपूर्ति में व्यवधान उत्पन्न नहीं होते तो। अक्टूबर की जीएसटी एक साल पहले इसी महीने की तुलना में 24 प्रतिशत अधिक थी और 2019 के पूर्व महामारी के स्तर से 36 प्रतिशत अधिक थी। यह बड़े पैमाने पर माल के आयात से संग्रह में उनतालीस प्रतिशत साल दर साल वृद्धि से प्रेरित था, जबकि घरेलू लेन देन और सेवाओं का आयात अक्टूबर 2020 की तुलना में 19 प्रतिशत अधिक था। उन्होंने कहा कि आईसीआरए की मुख्य अर्थशास्त्री अदिति नायर ने राजस्व में अक्टूबर की अच्छी वृद्धि का श्रेय उत्सव पूर्व सीजन स्टॉकिंग और बेहतर अनुपालन को दिया। इस साल अप्रैल में एक दशमलव चार लाख करोड़ रुपए का उच्चतम जीएसटी संग्रह दर्ज किया गया था, जिस पर मंत्रालय ने जोर दिया था कि वे साल के अंत के राजस्व से संबंधित थे, जो पिछले महीने के प्रवाह को वसूली के अधिक मजबूत संकेत के रूप में अलग करने की मांग कर रहे थे। मंत्रालय ने कहा कि हाल के महीनों में अनुपालन असरों में वृद्धि ने भी जीएसटी को बढ़ाया है। मंत्रालय ने एक बयान में कहा कि व्यक्तिगत कर चोरों के खिलाफ कार्रवाई के अलावा यह जीएसटी परिषद द्वारा अपनाए गए बहुआयामी दृष्टिकोण का परिणाम है। इसमें अनुपालन को आसान बनाने के लिए गैर अनुपालन व्यवहार को हतोत्साहित करने जैसे कदमों के साथ संयुक्त रूप से रिटर्न दाखिल न करने के लिए वे बिलों को अवरुद्ध करना, करदाताओं के पंजीयन का सिस्टम आधारित निलंबन जो लगातार छह महीने रिटर्न दाखिल करने में विफल रहे हैं और रिटर्न डिफॉल्टर्स के लिए क्रेडिट ब्लॉक करना, ये सभी चीजें के लिए जिम्मेदार हैं। एक लाख तीस हजार एक सौ सत्ताईस करोड़ रुपए के सकल जीएसटी राजस्व में केंद्रीय जीएसटी के रूप में तेईस हजार आठ सौ इकसठ करोड़ रुपए और तीस हजार चार सौ इक्कीस करोड़ रुपए का राज्य जीएसटी और इसके साथ ही साथ सड़सठ हजार तीन सौ इकसठ करोड़ रुपए का एकीकृत जीएसटी और माल के आयात पर एकत्रित बत्तीस हजार नौ सौ अट्ठानवे करोड़ रुपए का जीएसटी शामिल हैं। अधिक औद्योगिक राज्यों जैसे गुजरात और महाराष्ट्र ने क्रमशः 25 प्रतिशत और 23 प्रतिशत की राजस्व वृद्धि दर्ज की। कर्नाटक में 18 प्रतिशत की वृद्धि देखी गई, जबकि तमिलनाडु और हरियाणा में एक बड़ी ऑटो उद्योग उपस्थित के साथ क्रमशः 11 प्रतिशत और 3 प्रतिशत की अधिक वृद्धि दर्ज की गई। तो इसी के साथ ये न्यूज़ समाप्त हो जाती है। अगला टाइटल है fertiliser supply is set to increase says minister. तो चलिए इसे पढ़ते हैं। उर्वरक आपूर्ति बढ़ेगी मंत्री। रसायन और उर्वरक मंत्री मनसुख मंडाविया ने सोमवार को कहा कि उर्वरकों का उत्पादन मांग को पार कर जाएगा। एक बयान में उन्होंने कमी की अफवाहों की निंदा की और किसानों से उर्वरकों की जमाखोरी नहीं करने का आग्रह किया। रबी फसल के लिए बुआई के मौसम में कई राज्यों के किसानों ने यूरिया के बाद सबसे लोकप्रिय उर्वरक डाई अमोनियम फॉस्फेट या डीएपी को प्राप्त करने में कठिनाइयों की शिकायत की है। किसानों द्वारा लंबी दूरी तय करने और डीएपी खरीदने के लिए कतारों में प्रतीक्षा करने की खबर आई है। साथ ही उर्वरक कंपनियों को सब्सिडी के बावजूद कुछ क्षेत्रों में प्रति बोरी कीमतों में वृद्धि के आरोप लगाए गए हैं। श्री मंडाविया ने अधिकारियों के साथ नवंबर माह के उत्पादन लक्ष्यों की समीक्षा की। उन्होंने कहा कि यूरिया की जहां 41 लाख टन की मांग है, वहीं छिहत्तर लाख टन यूरिया का उत्पादन होगा। इसी तरह 17 लाख टन की अनुमानित मांग के मुकाबले 18 लाख टन डीएपी का उत्पादन किया जाएगा। 30 लाख टन एनपीके की आपूर्ति 15 लाख टन की मांग को पार कर जाएगी। इसी के साथ ये न्यूज समाप्त हो जाती है। अगली न्यूज का टाइटल है एन ई कल्चरल फेस्टिवल बिगिंस। तो चलिए इसे पढ़ते हैं। पूर्वोत्तर सांस्कृतिक उत्सव शुरू। राष्ट्रीय संग्रहालय ने सोमवार को आज़ादी का अमृत महोत्सव कार्यक्रम के तहत आज़ादी के 75 साल पूरे होने के उपलक्ष्य में पूर्वोत्तर का सात दिवसीय सांस्कृतिक उत्सव शुरू किया। संस्कृति मंत्रालय ने कहा कि उत्सव डेस्टिनेशन नॉर्थ ईस्ट इंडिया में सांस्कृतिक प्रदर्शन और व्याख्यान और संग्रहालय में पूर्वोत्तर गैलरी के दौरे शामिल होंगे। संग्रहालय के संग्रह में पूर्वोत्तर राज्यों की कलाकृतियाँ शामिल हैं। राष्ट्रीय संग्रहालय में पूर्वोत्तर जीवन शैली को समर्पित गैलरी वस्त्र, आभूषण, उपयोगिता उपकरण और व्यक्तिगत अलंकरण में प्रदर्शनों के ढेर के माध्यम से निहित हैं, जो स्वदेशी पहचान के समावेशी प्रतीक के रूप में खड़ा है। गैलरी पूर्वोत्तर के विविध समुदायों की एजेंसी और आवाज़ को प्रदर्शित करती है। तो इसी के साथ ये न्यूज़ समाप्त हो जाती है। अगली न्यूज़ का टाइटल है नीट यूजी रिजल्ट्स डिक्लेयर्ड। तो चलिए इसे पढ़ते हैं। नीट यूजी के रिजल्ट या नतीजे घोषित। तेलंगाना की मृणाल कुटेरी, दिल्ली के तन्मय गुप्ता और महाराष्ट्र की कार्तिका जी नायर ने नीट परीक्षा में 720 अंक हासिल कर संयुक्त रूप से अखिल भारतीय नंबर एक रैंकिंग हासिल, यानी कि मृणाल कुटेरी, तन्मय गुप्ता और कार्तिका जी नायर, ये जो कि तीनों लोगों ने मिल करके अखिल भारतीय नंबर एक रैंकिंग हासिल है और इन्होंने कुल 720 अंक प्राप्त किए हैं। वे इस साल राष्ट्रीय पात्रता सह प्रवेश परीक्षा नीट यूजी के माध्यम से चिकित्सा और दंत चिकित्सा परामर्श के लिए अर्हता प्राप्त करने वाले 8.7 लाख उम्मीदवारों की सूची में सबसे ऊपर हैं। यह पहला वर्ष है जब समान स्कोर वाले उम्मीदवारों के लिए कोई आयु आधारित टाई ब्रेक नहीं है, जिससे तीन छात्रों को शीर्ष रैंकिंग साझा करने की अनुमति दी है। सितंबर में लगभग 15.5 लाख छात्रों ने परीक्षा दी, जो पिछले साल की 13.6 लाख की तुलना में काफी अधिक है। हालाँकि कोविड 19 महामारी की दूसरी लहर के कारण परीक्षा में देरी हुई। तो इसी के साथ ये न्यूज़ समाप्त हो जाती है। अगली न्यूज़ का टाइटल है major swap of diplomatic posting. तो चलिए इसे पढ़ते हैं। राजनयिक पोस्टिंग की प्रमुख बदली। संयुक्त अरब अमीरात में राजदूत पवन कपूर को रूस में दूत नियुक्त किया गया है। यानी कि संयुक्त अरब अमीरात में जो अभी राजदूत थे पवन कपूर जी, उनको रूस में दूत नियुक्त किया गया है। विदेश मंत्रालय ने सोमवार को घोषणा की। पड़ोस और अन्य प्रमुख राजधानियों में पोस्टिंग के एक बड़े फेरबदल का हिस्सा है ये। राउंड रॉबिन पोस्टिंग की एक श्रृंखला में श्री कपूर को मालदीव में उच्चायुक्त संजीव सुधीर द्वारा प्रतिस्थापित किया जा रहा है, जिन्हें बदले में ओमान में राजदूत मुन्नू महावर द्वारा प्रतिस्थापित किया जा रहा है। हिंद महासागर क्षेत्र आई आर में संयुक्त सचिव और मुख्यालय से मालदीव, श्रीलंका, मॉरिशस और अन्य द्वीप पड़ोसियों के साथ संबंधों को संभालने वाले अमित नारंग को अब ओमान में राजदूत नियुक्त किया गया है। इसके अलावा भारतीय सांस्कृतिक संबंध परिषद के महानिदेशक दिनेश पटनायक अगले कुछ महीनों में दूत के रूप में स्पेन जाएँगे। विदेश मंत्रालय ने ऐसी घोषणा की है। सचिव काउंसलर पासपोर्ट और वीजा और प्रवासी भारतीय मामले सीपीवी और ओआईए संजय भट्टाचार्य के स्विट्जरलैंड जाने की उम्मीद है और मेक्सिको और म्यांमार में जल्द ही नियुक्तियाँ होने की उम्मीद है। सरकार ने विदेश मंत्री के विशेष सलाहकार अशोक मलिक का कार्यकाल भी एक और साल के लिए बढ़ा दिया है। मंत्रालय के अंदरूनी सूत्रों के अनुसार अप्रैल 2022 में विदेश सचिव हर्ष श्रृंगला के सेवानिवृत्त होने से पहले फेरबदल अगले कुछ महीनों में किए जाने वाले दो प्रमुख अभ्यासों में से एक है। हालाँकि यह स्पष्ट नहीं है कि श्री श्रृंगला जिन्होंने बारीकी से काम किया है या नहीं। विदेश मंत्री एस जयशंकर के साथ विदेश सेवा में सेवा विस्तार जाएगा। श्री कपूर रूस में राजदूत वेंकटेश शर्मा से महत्वपूर्ण पी फाइव पदभार ग्रहण कर रहे हैं, जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन के बीच सोची में अनौपचारिक शिखर सम्मेलन के तुरंत बाद 2018 में शुरू हुए एक महत्वपूर्ण कार्यकाल के बाद सेवानिवृत्त हो रहे हैं। तो इसी के साथ ये न्यूज़ समाप्त हो जाती है। आगे बढ़ने से पहले मैं ये कहना चाहूँगा कि अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी के अभी सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करने का लिंक नीचे कमेंट और डिस्क्रिप्शन दोनों ही सेक्शंस में दिया गया है, तो आप वहां पे जा करके हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं अगले न्यूज़ की ओर। तो अगले न्यूज़ का टाइटल है ऑस्ट्रेलिया रिकग्नाइजेज कोवैक्सीन। तो चलिए इसे पढ़ते हैं। ऑस्ट्रेलिया ने कोवैक्सीन मान्यता दी। ऑस्ट्रेलिया सरकार ने भारत बायोटेक के कोवैक्सीन को मान्यता दी है। स्वास्थ्य विभाग के चिकित्सीय सामान प्रशासन ने यह मान्यता यात्रियों को देश की यात्रा करने के लिए कोवैक्सीन के साथ पूरी तरह से टीका लगाने में सक्षम बनाएगी। सोमवार की घोषणा के साथ ऑस्ट्रेलिया भारतीय निर्मित दोनों टीकों कोविशील्ड और कोवैक्सीन को मान्यता देने वाली पहली बड़ी अर्थव्यवस्था बन गई है। ऑस्ट्रेलिया के इस फैसले की प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने तारीफ की है। उन्होंने कहा है कि मैं अपने प्रिय मित्र पीएम स्कॉट मॉरिसन से भारत के कोवैक्सीन की ऑस्ट्रेलिया में मान्यता के लिए उन्हें धन्यवाद देता हूं। यह भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच कोविड के बीच साझेदारी में एक महत्वपूर्ण कदम है। जीए की एक घोषणा में कहा गया है कि यह मान्यता 12 वर्ष और उससे अधिक उम्र के यात्रियों के लिए। हाल के सप्ताहों में टीजीए ने अतिरिक्त जानकारी प्राप्त है, जिसमें दिखाया गया है कि ये टीके सुरक्षा प्रदान करते हैं और संभावित रूप से संभावना को कम करते हैं कि आने वाले यात्री ऑस्ट्रेलिया में रहते हुए दूसरों को कोविड नाइन्टीन संक्रमण प्रसारित करेगा या कोविड नाइन्टीन के कारण तीव्र अस्वस्थ। में कहा गया है कि वैक्सीन के संबंध में प्रासंगिक जानकारी विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच और वैक्सीन प्रायोजकों द्वारा प्रदान की गई। घोषणा में कहा गया है कि कोई भी टीके मान्यता प्राप्त के दो खुराक प्राप्त करता है। कम से कम चौदह दिनों के अलावा दूसरी खुराक के बाद सात दिनों से पूरी तरह से टीकाकरण माना जाए है। एक ही टीके दो खुराक या दो अलग अलग को विषम युग्मजी की दो खुराक वाले यात्रियों को भी दूसरी खुराक के सात दिन बाद टीकाकरण माना जाएगा। कदम से करीब भारतीय छात्रों को अपनी पढ़ाई जारी रखने के लिए ऑस्ट्रेलिया लौटने में मदद मिलेगी। इसी के साथ ये न्यूज़ समाप्त हो जाते है। अगली न्यूज़ का टाइटल है veteran pedal into third Guinness record. तो चलिए इसे पढ़ते हैं। वयोवृद्ध पेडल तीसरे गिनीज रिकॉर्ड में। सेना में एक सेवारत इलेक्ट्रॉनिक्स और मैकेनिकल इंजीनियर ईएमई अधिकारी लेफ्टिनेंट कर्नल भरत पन्नू ने कहा कि साइकिल चलाना मुक्ति है, यह आत्मा के लिए एक अमृत है। उन्होंने देश भर में साइकिल चलाकर अपना तीसरा गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड हासिल किया। गुजरात से अरुणाचल प्रदेश तक नौ दिन, सात घंटे और पाँच मिनट में अड़तीस सौ किलोमीटर की दूरी तय करते हैं। उनका प्रयास 1971 में बांग्लादेश के मुक्ति संग्राम की पचासवीं वर्षगांठ के समारोह का हिस्सा था, जिसे कर्तव्य के दौरान अपने प्राणों को आहुति देने वाले सैनिकों के सम्मान में स्वर्णिम विजय वर्ष के रूप में मनाया जाता है। लेफ्टिनेंट कर्नल पन्नू पहले से ही सबसे तेज एकल साइकिलिंग के लगातार दो विश्व रिकॉर्ड बना चुके हैं। उन्होंने अपने नवीनतम प्रयास पर कहा कि मुझे सशस्त्र बलों का हिस्सा होने पर गर्व है। गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाने के लिए न केवल प्रतिबद्ध होने की आवश्यकता है, बल्कि स्मार्ट और स्पष्ट रणनीति के साथ जीतने की भी आवश्यकता है। लेफ्टिनेंट कर्नल पन्नू ने 17 अक्टूबर को गुजरात के कोटेश्वर से अपनी यात्रा शुरू की और 26 अक्टूबर को अरुणाचल प्रदेश के किबिथू में समाप्त की। सशस्त्र बलों, अर्धसैनिक बलों और उनके आश्रितों के कर्मियों को यात्रा, वित्तीय सेवाएँ, समूह आवास, उपभोक्ता इलेक्ट्रॉनिक्स और उपयोगिता बिल भुगतान सेवाएँ प्रदान करने वाली एक उपभोक्ता प्रौद्योगिकी कंपनी उड़ चलो द्वारा सभी आवश्यक आवश्यकताएँ प्रदान करने के उनके प्रयास का समर्थन किया गया था। रवि कुमार, जो कि सीईओ हैं उड़ चलो के, उन्होंने कहा कि हम लेफ्टिनेंट कर्नल भरत पन्नू के साथ जुड़कर सम्मानित महसूस कर रहे हैं। जुनून और निरंतर दृढ़ता के साथ संयुक्त उपलब्धि पर ध्यान केंद्रित करने से यह सुनिश्चित हो पाया है। वांछित सफलता प्राप्त करने के लिए निर्धारित समय में कार्य पूरा हो गया है। साथ ही यह लक्ष्यों की खोज में लचीलापन, महत्वाकांक्षा और आत्मनियंत्रण का प्रमाण है, जो प्रत्याशित परिणामों में अनुवाद करने के लिए महीनों और वर्षों की कड़ी मेहनत करते हैं। प्रतिकूल मौसम की स्थिति और यातायात बाधाओं जैसे मुद्दों के बावजूद लेफ्टिनेंट कर्नल पन्नू ने अपनी यात्रा पूरी की। तो इसी के साथ ये न्यूज़ समाप्त हो जाती है। अगली न्यूज़ का टाइटल है पैराशूट यूनिट कॉम्बैट मैनेवरोस। तो चलिए इसे पढ़ते हैं। पैराशूट यूनिट युद्धाभ्यास का अभ्यास करती है। जैसा कि सेना पूर्वी लद्दाख के ऊंचाई वाले क्षेत्रों में बड़ी संख्या में तैनात रहने की तैयारी कर रही है, चीन के साथ गतिरोध अभी भी अनसुलझा है। पचासवीं पैराशूट ब्रिगेड इस क्षेत्र में उत्तरी सीमाओं के साथ एक हवाई अभ्यास और युद्धाभ्यास का आयोजन कर रही है। सेना के एक सूत्र ने सोमवार को कहा कि सोमवार को हवाई सैनिकों को 14,000 फीट से अधिक की ऊंचाई पर एक ड्रॉप जोन में डाला गया था। पूर्व अनुकूलित सैनिकों, विशेषज्ञ वाहनों और मिसाइल टुकड़ियों के साथ सी वन थर्टी और ए एन थर्टी टू विमानों के माध्यम से पाँच अलग अलग बढ़ते ठिकानों से इंटर थिएटर चालों, सटीक स्टैंड ऑफ ड्रॉप्स, तेजी से समूहीकरण और निर्दिष्ट उद्देश्यों पर कब्जा करने के लिए ले जाया गया था, गति और आश्चर्य के साथ। सूत्र ने कहा कि माइनस ट्वेंटी डिग्री तक के कम तापमान और अत्यधिक ऊंचाई वाले इलाके में दुर्लभ वातावरण के कारण यह गिरावट विशेष रूप से चुनौतीपूर्ण थी। इस अभ्यास में निर्बाध एकीकरण के लिए फ्री फॉल जंप के दौरान ऑक्सीजन सिस्टम का उपयोग और हवाई बलों द्वारा एकीकृत युद्धाभ्यास, मशीनीकृत कॉलम और अटैक हेलीकॉप्टर शामिल हैं। पैराशूट ब्रिगेड को शत्रुजीत ब्रिगेड के नाम से जाना जाता है। सर्दियों के करीब आने के साथ सेना ने अगले कुछ महीनों के लिए सैनिकों का समर्थन करने के लिए ज्यादातर अपने स्टॉकिंग को पूरा कर लिया है। तो यहाँ पर यह ध्यान रखने वाली बात है कि इस पैराशूट ब्रिगेड को शत्रुजीत ब्रिगेड के नाम से जाना जाता है। तो इसी के साथ ये न्यूज समाप्त हो जाती है। अगली न्यूज का टाइटल है rescue guide launched for Ganga's river dolphin. तो चलिए इसे पढ़ते हैं। गंगा नदी के डॉल्फिन के लिए रेस्क्यू गाइड लॉन्च। जल शक्ति मंत्रालय सोमवार को गंगा नदी में फंसे डॉल्फिन के सुरक्षित बचाव और रिहाई के लिए एक गाइड जारी किया। दस्तावेज को टर्टल सर्वाइवल अलायंस और उत्तर प्रदेश सरकार के पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन विभाग ई एफ सी सी डी द्वारा तैयार किया गया है। गाइड को सिंचाई नहरों में फंसे 25 गंगा नदी डॉल्फिन को बचाने के वर्षों के अनुभव से तैयार किया गया है। गंगा नदी डॉल्फिन भारत का एक राष्ट्रीय जलीय जानवर है। तो यहाँ पे ध्यान देने वाली बात है कि भारत का राष्ट्रीय जलीय जानवर कौन है, तो गंगा नदी का डॉल्फिन है। और I U C N red list assessment भारतीय वन्यजीव संरक्षण अधिनियम 1972 की अनुसूची के तहत लुप्त प्राय के रूप में सूचीबद्ध है। यानी भारतीय वन्यजीव संरक्षण अधिनियम 1972 की अनुसूची के अनुसार ये लुप्त प्राय के रूप में सूचीबद्ध भी है। लुप्त प्राय प्रजातियों में अंतर्राष्ट्रीय व्यापार पर कन्वेंशन के परिशिष्ट वन्य जीवों और वनस्पतियों साइट की प्रजाति, जिसकी वैश्विक आबादी 4000 अनुमानित है, ज्यादातर भारतीय उपमहाद्वीप में पाई जाती है। डॉल्फिन अक्सर गलती से उत्तर भारत में नहरों में प्रवेश कर जाती है और ढाल के विपरीत तैरने में असमर्थ होती है। वे लोगों द्वारा नुकसान की चपेट में भी है। Manual I U C N cetacean specialist group द्वारा समर्थित है। भीड़ नियंत्रित नहरों से डॉल्फिन को पकड़ने और हैंडलिंग स्थानांतरण, परिवहन और रिहाई पर सर्वोत्तम अभ्यास गाइड का हिस्सा हैं। शैलेंद्र सिंह ने कहा कि नेपाल, भारत और बांग्लादेश की गंगा, ब्रह्मपुत्र, मेघना और कर्णफुली सांगू नदी प्रणालियों में पाई जाने वाली गंगा नदी डॉल्फिन प्लेनेटिस्टा गैंगेटिका गैंगेटिका एक वैश्विक प्राथमिकता है और स्वस्थ जलीय प्रणालियों का संकेतक भी है। टर्टल सर्वाइवल अलायंस भारत के निदेशक हैं। गाइड को घाघरा नदी पर स्थानीय मछुआरों के माध्यम से एक साथ जारी किया गया था, जो एक प्रमुख आवास है, जहां पिछले कुछ वर्षों में अधिकांश बचाए गए डॉल्फिन जारी किए गए थे। तो इसी के साथ ये न्यूज़ समाप्त हो जाती है। अगली न्यूज़ का टाइटल है Ganga mission in Guinness records. तो चलिए इसे पढ़ते हैं। गिनीज रिकॉर्ड में गंगा मिशन। स्वच्छ गंगा के लिए राष्ट्रीय मिशन ने गंगा उत्सव के पहले दिन एक घंटे में फेसबुक पर हस्तलिखित नोटों सबसे अधिक तस्वीरें अपलोड करने के लिए गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया। जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत ने फेसबुक पर अपना संदेश पोस्ट किया, जिसके बाद इस गतिविधि को बड़े पैमाने पर जनता के लिए खोल दिया गया। एक अधिकारी ने कहा कि गंगा कायाकल्प पर जागरूकता बढ़ाने और त्योहार की पहुँच का विस्तार करने के लिए यह कार्यक्रम आयोजित किया गया था। लोगों ने नमामि गंगे फेसबुक पेज पर माँ गंगा पर कविताएँ या लेख पोस्ट किए। तो इसी के साथ ये न्यूज़ समाप्त हो जाती है। अगली न्यूज़ का टाइटल है Novavax COVID 19 jab approved in Indonesia. तो चलिए इसे पढ़ते हैं। नोवावैक्स कोविड 19 जैब को इंडोनेशिया में मंजूरी मिली। बायोटेक्नोलॉजी फर्म नोवावैक्स इंक और उसके partner Serum Institute of India SII ने सोमवार को कहा कि उन्हें इंडोनेशिया में नोवावैक्स के कोविड 19 वैक्सीन के लिए पहला आपातकालीन उपयोग प्राधिकरण मिला है। नोवावैक्स इंक ने एक बयान में कहा कि एसआईआई भारत में वैक्सीन का निर्माण करेगी और कोवावैक्स ब्रांड नाम के तहत इंडोनेशिया में इसका विपणन करेगी। शुरुआती शिपमेंट जल्द ही शुरू होने की उम्मीद है। तो इसी के साथ ये न्यूज़ समाप्त हो जाती है। अगली न्यूज़ का टाइटल है Sri Lanka fisher leaders meet Indian envoy. तो चलिए इसे पढ़ते हैं। श्रीलंका के मछुआरे नेताओं ने की भारतीय दूत से मुलाकात। कोलंबो में भारतीय उच्चायुक्त ने सोमवार को श्रीलंका के उत्तरी मछुआरों को आश्वासन दिया कि वह पाक जलडमरू मध्य में भारतीय मछुआरों द्वारा तल पर मछली पकड़ने पर अपनी चिंताओं से नई दिल्ली और तमिलनाडु दोनों को अवगत कराएँगे और समस्या के समाधान के लिए कुछ तत्काल उपाय करेंगे। जाफना के विधायक एम ए सुमंथिरन के साथ श्रीलंका के उत्तरी जिलों के मछुआरे नेताओं के एक प्रतिनिधिमंडल ने सोमवार को कोलंबो में भारतीय उच्चायुक्त गोपाल बागले से मुलाकात और पाक जलडमरू मध्य में तलहटी के मुद्दे पर भारत की प्रतिक्रिया में देरी पर चिंता व्यक्त। टीएनए के प्रवक्ता श्री सुमंथिरन के अनुसार यह बैठक हाल ही में हुई एक चर्चा के परिणाम स्वरूप हुई थी, जब उच्चायुक्त बागले ने पिछले हफ़्ते तमिल नेशनल अलायंस टीएनए के नेता आर संपतपंथन से मुलाकात की थी। मछुआरे समुदाय के नेताओं ने याद किया कि भारतीय पक्ष दो बार 2010 और 2016 में नीचे की ओर ट्रॉलिंग की प्रथा को समाप्त करने के लिए सहमत हुआ था, लेकिन यह अभी तक समाप्त नहीं हुआ है। जाफना के सांसद ने द हिंदू को सोमवार की बैठक के बाद ऐसा बताया। एक पखवाड़े पहले उत्तरी श्रीलंका के मछुआरों ने एक समुद्री रैली आयोजित, जिसमें मांग की गई थी कि श्रीलंका नीचे की ओर ट्रॉलिंग के खिलाफ अपने कानून को लागू करे। एक विनाशकारी मछली पकड़ने की विधि समुद्र के किनारे नष्ट कर देती है, जिससे समुद्री जीव खतरे में पड़ जाते हैं। काले झंडों वाली दर्जनों नावों ने मुल्ला शहर से जाफना के पॉइंट पेड्रो तक 100 किलोमीटर की यात्रा की। टीएनए के कुछ सांसद में शामिल हुए। तमिलनाडु के मछुआरे अंतर्राष्ट्रीय समुद्री सीमा रेखा आईएमबीएल पार कर श्रीलंकाई जल मछली पकड़ने के हानिकारक तल मछली पकड़ने का कर रहे हैं। भारत श्रीलंका संबंधों में आवर्ती फ्लैश पॉइंट रहा है। श्री सुमंथिरन ने कहा कि आयुक्त ने मछुआरे नेताओं की शिकायत और उसे कहा कि वह भावनाओं नई दिल्ली और तमिलनाडु दोनों जाएंगे। वह इस बात सहमत थे कि दीर्घकालिक समाधान में लग रहा है, बीच कुछ अल्पकालिक उपायों के साथ आना के साथ ये समाप्त। अगली न्यूज का टाइटल है October manufacturing activity quickens job losses persist PMI. तो चलिए इसे पढ़ते हैं। अक्टूबर में विनिर्माण गतिविधि तेज, नौकरियों का नुकसान जारी PMI. IHS Markit purchasing managers index PMI से पता चलता है कि अक्टूबर में लगातार चौथे महीने देश की मैन्युफैक्चरिंग गतिविधि का विस्तार हुआ। सर्वेक्षण आधारित पीएमआई सितंबर में तिरपन दशमलव बढ़कर पचपन दशमलव नौ हो गया। विनिर्माण नौकरियों में गिरावट जारी है। हालांकि उत्पादकों ने फरवरी के बाद से समग्र परिचालन स्थितियों में सबसे मजबूत सुधार दर्ज किया और व्यापार आशावाद छह महीने के उच्च स्तर पर पहुंच गया। 50 का पीएमआई रीडिंग आउटपुट स्तरों में कोई बदलाव नहीं होने का संकेत देता है। कुल मिलाकर नए ऑर्डर सात महीने में सबसे तेज गति से बढ़े, जबकि फैक्ट्री आउटपुट भी मार्च के बाद सबसे तेज गति से बढ़ा। आईएचएस मार्केट के मुताबिक नए निर्यात ऑर्डर में भी बढ़ोतरी हुई है, जो तीन महीने में सबसे तेज है। अप्रैल के बाद से इनपुट खरीद सबसे तेज गति से बढ़ी, क्योंकि उत्पादकों ने नए ऑर्डर की अधिकता से निपटने के लिए कमर कस ली। हालांकि इनपुट की लागत कम होने लगी, उनके लिए समग्र मुद्रास्फीति बढ़कर बानबे महीने के उच्च स्तर पर पहुंच गई। आईएचएस मार्केट ने कहा कि उपख्यानात्मक साक्ष्य ने उच्च रासायनिक, कपड़े, धातु, इलेक्ट्रॉनिक्स घटक, तेल, प्लास्टिक और परिवहन लागत पर प्रकाश डाला। चूंकि क्षमताओं का अभी भी पूरी तरह से उपयोग नहीं किया गया था और शिफ्ट के काम के आसपास सरकारी मानदंड लागू थे, रोजगार में गिरावट जारी रही। आशा के किरण यह थे कि अक्टूबर में नौकरी छूटने की दर मामूली थी।
Economics associate director Paulina de Lima ने कहा कि कंपनियाँ अपने स्टॉक का निर्माण करके मांग में और सुधार के लिए कमर कस रही हैं। ऐसा लग रहा है कि 2021-22 की तीसरी तिमाही में विनिर्माण गतिविधि का विस्तार जारी रहेगा। उन्होंने इनपुट लागत मुद्रास्फीति को एक चिंता के रूप में चिन्हित किया, यह कहते हुए कि यह लगभग आठ साल के उच्च स्तर पर था, क्योंकि दुर्लभ कच्चे माल की मज़बूत वैश्विक मांग कीमतों को आगे बढ़ा रही थी। तो इसी के साथ ये न्यूज़ समाप्त हो जाती है। अगली न्यूज़ का टाइटल है goods exports climb 42 percent, imports surge 63 percent. तो चलिए इसे पढ़ते हैं। माल निर्यात 42 प्रतिशत चढ़ा, आयात तिरसठ प्रतिशत बढ़ा। अक्टूबर में भारत का व्यापारिक निर्यात पैंतीस दशमलव चार सात बिलियन डॉलर या 2019 के पूर्व महामारी स्तर से पैंतीस दशमलव दो प्रतिशत अधिक और अक्टूबर 2020 की संख्या से बयालीस दशमलव तीन प्रतिशत अधिक था। हालाँकि आयात तेज़ी से बढ़कर पचपन दशमलव तीन सात बिलियन डॉलर या एक साल पहले की तुलना में बासठ दशमलव पाँच प्रतिशत अधिक और अक्टूबर 2019 की संख्या से पैंतालीस दशमलव आठ प्रतिशत अधिक हो गया। वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय के प्रारंभिक अनुमानों के अनुसार महीने दर महीने अक्टूबर का व्यापारिक निर्यात सितंबर के तैंतीस दशमलव आठ बिलियन डॉलर से लगभग पाँच प्रतिशत अधिक था। अक्टूबर के दौरान कोयले और सोने का आयात दो गुने से अधिक हो गया, जो एक साल पहले की तुलना में क्रमशः लगभग 119 प्रतिशत और 104 प्रतिशत बढ़ा है। वनस्पति तेल के आयात में भी लगभग 60 प्रतिशत की वृद्धि हुई। अक्टूबर के लिए व्यापार घाटा एक साल पहले के दो गुने से अधिक बढ़कर उन्नीस दशमलव नौ बिलियन डॉलर हो गया, लेकिन सितंबर 2021 में बाईस दशमलव छह बिलियन डॉलर के रिकॉर्ड घाटे से कम था। आईसीआरए के मुख्य अर्थशास्त्री अदिति नायर ने कहा कि उत्साहजनक रूप से गैर तेल निर्यात अक्टूबर में बढ़कर सात महीने के उच्च स्तर तीस दशमलव तीन बिलियन डॉलर हो गया, जो एक साल पहले की तुलना में तीस प्रतिशत अधिक है। उन्होंने कहा कि मर्चेंडाइज आयात में रिकवरी और कमोडिटी की कीमतों में बढ़ोतरी के आलोक में चालू खाते के घाटे को नियंत्रित करने के लिए स्वास्थ्य निर्यात वृद्धि महत्वपूर्ण होगी। उन्होंने कहा कि सितंबर में स्पाइक के बाद तेल आयात में भी गिरावट आई है। तो इसी के साथ ये न्यूज़ समाप्त हो जाती है। अगली न्यूज़ का टाइटल है CIL output up 6.4 percent, supply for power jumps. तो चलिए इसे पढ़ते हैं। सीआईएल का उत्पादन 6.4 प्रतिशत बढ़ा, बिजली कूद के लिए आपूर्ति। राज्य के स्वामित्व वाली सीआईएल ने सोमवार को कहा कि उसका कोयला उत्पादन सालाना आधार पर दशमलव चार फीसदी बढ़कर अक्टूबर में उनचास दशमलव आठ मिलियन टन हो गया। ईंधन की कमी का सामना कर रहे बिजली संयंत्रों के मद्देनजर विकास महत्व रखता है। कंपनी ने इसी फाइलिंग में कहा कि पिछले साल इसी महीने में कोल इंडिया लिमिटेड का उत्पादन छियालीस दशमलव आठ मीट्रिक टन था। सीआईएल ने यह भी कहा कि देश की बिजली पैदा करने वाली उपयोगिताओं में सूखे ईंधन के घटते स्टॉक को मजबूत करने के लिए केंद्रित प्रयासों के मद्देनजर अक्टूबर में बिजली उत्पादकों को आपूर्ति 23 प्रतिशत बढ़कर अड़तालीस दशमलव दो मीट्रिक टन हो गई। तो इसी के साथ ये न्यूज़ समाप्त हो जाती है। अगली न्यूज़ का टाइटल है electricity demand rose 4.8 percent in October. अक्टूबर में बिजली की मांग 4.8 प्रतिशत बढ़ी। बिजली मंत्रालय के आंकड़ों के मुताबिक अक्टूबर में भारत की बिजली खपत 4.8 प्रतिशत एक सौ चौदह दशमलव तीन सात बिलियन यूनिट बीयू हो गई, जो बिजली उत्पादन संयंत्रों में कोयले की कमी के बीच अच्छी रिकवरी का संकेत है। पिछले साल अक्टूबर में बिजली की खपत एक सौ नौ दशमलव एक सात बीयू थी और 2019 में इसी अवधि में यह सत्तानवे दशमलव आठ चार बीयू थी। यहाँ बीयू का मतलब बिलियन यूनिट से है। अक्टूबर के दौरान बिजली की चरम मांग पूरी हुई या एक दिन में सबसे अधिक आपूर्ति एक सौ चौहत्तर दशमलव छह गीगावाट रही, जो एक साल पहले देखी गई एक सौ उनहत्तर दशमलव आठ नौ गीगावाट से अधिक थी। डेटा स्पष्ट रूप से दर्शाता है कि देश में बिजली की खपत के साथ साथ मांग में भी सुधार हो रहा है। तो इसी के साथ ये न्यूज़ समाप्त हो जाती है। अब हम पहुंच चुके हैं आज के खबरों के सबसे अंतिम पड़ाव पर, जो कि है डेटा पॉइंट। इस डेटा पॉइंट का टाइटल है पेस पिक्स अप स्लाइटली। तो यहाँ पर देश में 1 जून से लेकर के 31 अक्टूबर के बीच में हुए टीकाकरण को प्रत्येक 10 दिनों के अंतराल के रूप में प्रदर्शित किया गया। यहाँ पर लिखा गया है कि भारत में कोविड 19 टीका की दैनिक औसत दर 21 अक्टूबर से 31 अक्टूबर के बीच में बढ़ी है, अगर इसकी तुलना की जाए पिछले महीने के अंतिम 10 दिनों से। यहाँ पर लिखा है कि 21 अक्टूबर से 31 अक्टूबर के बीच में 5.2 मिलियन खुराकें दी गई थी, जो कि इसके पहले की 4.7 मिलियन खुराक जो कि 11 अक्टूबर से 20 अक्टूबर के बीच में लगी थी उससे अधिक है। फिर भी अगर इसी रफ्तार से टीकाकरण होता रहा तो भारत में इस साल के अंत तक 13.7 मिलियन खुराकें लग जाएंगी। और इसके साथ ही साथ यहाँ पर लिखा है कि 21 अक्टूबर और 31 अक्टूबर के बीच हुए टीकाकरण में कुछ राज्यों में विशेष रूप से सुधार देखने को मिला है, जैसे तमिलनाडु और बिहार में। और इसके साथ ही कुछ राज्य ऐसे हैं जैसे महाराष्ट्र और राजस्थान में, जहां पर टीकाकरण में गिरावट देखने को। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि भारत में 1 जून से 10 जून, फिर 11 से 20, 21 से 30, फिर ऐसे ऐसे हर 10-10 दिन के गैप पे अगर देखा जाए तो 21 अक्टूबर से 31 अक्टूबर के बीच में 5.2 मिलियन डोजेस दी जा चुकी हैं। और अगर इसी रफ्तार से टीकाकरण चलता रहा तो 13.3 मिलियन डोज दी जा चुकी होंगी दैनिक आधार पर 31 दिसंबर तक। के साथ ही नीचे के ग्राफ में ये प्रदर्शित किया गया है कि सितंबर से लेकर के अक्टूबर के बीच में 7 दिनों के गैप पे यहाँ पर आंकड़ों को प्रदर्शित किया गया है कि प्रत्येक सात सात दिन के गैप पे किस हिसाब से औसत दैनिक टीकाकरण रहा है और ये आंकड़े मिलियन में प्रदर्शित किए गए हैं। इसके साथ ही साथ आप नीचे के जो भारत के दो मैप बने हैं, इसमें आप देख सकते हैं कि ऐसे राज्य जिनको हरे रंग से प्रदर्शित किया गया है, वो ऐसे राज्य हैं, मैं पहले वाले मैप की बात कर रहा हूँ, तो इसमें ऐसे राज्य जो हरे रंग से प्रदर्शित हैं वो ऐसे राज्य हैं जहां पर 80% से अधिक आबादी को एकल खुराक दी जा चुकी है। और वहीं दूसरे वाले ग्राफ, दूसरे वाले मैप में ऐसे राज्य जो हरे रंग से प्रदर्शित हैं वहां पर 45% से अधिक वयस्कों को दोनों डोज दी जा चुकी है। इसी प्रकार से पहले मैप में पीले रंग से प्रदर्शित राज्यों को 60 से 80% वयस्कों को सिंगल डोज दी जा चुकी है और दूसरे मैप में जो पीले रंग से राज्य प्रदर्शित हैं वहां पर 30 से 45% वयस्कों को दोनों डोज दी जा चुकी हैं। और साथ ही साथ पहले ऐप में जो पहले मैप में जो लाल रंग से राज्य प्रदर्शित हैं उन राज्यों में 60% से कम वयस्कों को एकल डोज दी गई है और दूसरे मैप में जो लाल रंग से प्रदर्शित राज्य हैं वहां पर 30% से कम वयस्कों को दोनों डोजें जा चुकी। इसके साथ ही साथ बगल के ग्राफ में आप देख सकते हैं भारत के सभी राज्यों में दैनिक डोज के औसत को प्रदर्शित किया गया है, जहां पर इन्हें हरे और लाल संकेतों के रूप में प्रदेश प्रदर्शित किया गया है। हरे संकेतक उन राज्यों के लिए है जहां पर दैनिक टीकाकरण दर में सुधार आया है और लाल रंग से वे राज्य प्रदर्शित हैं जहां पर दैनिक टीकाकरण में पतन देखने को मिला है। और इसके साथ ही साथ यहाँ पर एक चीज और भी लिखी है कि 1 नवंबर से अगले 10 दिनों के जो टीकाकरण की गति होगी वो 11 नवंबर को यहाँ पर दर्श। तो आप इस पेज का स्क्रीनशॉट ले करके इस ध्यान से समझने और पढ़ने की कीजिएगा। यहीं पर 2 नवंबर 2021 के the Hindu newspaper के सभी महत्वपूर्ण समाचारों की समाप्ति हो जाती है। इस वीडियो को अधिक से अधिक लाइक और कमेंट करते हुए शेयर कीजिएगा। साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हुए बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दीजिए ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको टाइम टू टाइम मिलती रहें। इसके साथ ही साथ हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करने का लिंक नीचे कमेंट और डिस्क्रिप्शन दोनों ही सेक्शंस में दिया गया है, तो आप वहां पे जा करके हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। और आज के वीडियो के लिए फिलहाल इतना ही, मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद और नमस्कार।